Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful mathematics part one का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं, जिसमें हम 10th standard के लिए मैथ्स पार्ट वन यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर टू हमारा चल रहा था quadratic इक्वेशन। तो इस चैप्टर का प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2 लेकर आया हूं, आज पूरा सॉल्व करने वाले हैं। और ये प्रैक्टिस सेट 2.2 किसके ऊपर बेस है दोस्तों? फैक्टराइजेशन के ऊपर। और इस फैक्टराइजेशन का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट इसके पहले के लेक्चर में ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं दोस्तों। अगर आपने लेक्चर नहीं देखा है तो जाके देख लेना। आज लेक्चर नंबर फाइव है, इसके पहले लेक्चर नंबर फोर था, इसके पहले लेक्चर नंबर थ्री होगा। तो सभी वीडियोस कंटिन्यूअसली देखो और अपने दोस्तों को भी बताओ दोस्तों, शेयर करो, ताकि यार हर बच्चा हमसे क्वालिटी एजुकेशन ले सके और हर बच्चा अपने लाइफ में सक्सेसफुल हो सके। दोस्तों देखो क्या होता है कि सबसे पहली बात, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको पता ही नहीं है कि यार हमारे चैनल पे इतने सारे कंटेंट्स, लगभग सिक्स से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के कंटेंट प्रेजेंट है हमारे चैनल पे। हर चीज हम पढ़ा रहे हैं ताकि यार हर बच्चा, हमारे महाराष्ट्र में हर बच्चा जो बाहर जाके ट्यूशन नहीं पढ़ सकता, पैसे नहीं भर सकता, यार हर बच्चा एटलीस्ट यहां से पढ़ेगा तो बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ सकता है। तो उतना आप अवेयरनेस क्रिएट करो, लोगों तक ये बात पहुंचाओ। और हमारा जो चैनल है वन मिलियन के काफी नजदीक है, तो आप लोग उसको जल्दी जल्दी करवा दो, बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही में आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, ये मेरा आईडी है, लिंक वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है। और साथ ही में आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ताकि जो भी हमारे क्लास में होता है नोट्स के फॉर्म में, पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिलता रहेगा। तो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, link is given in the description box. चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो हम एक्सरसाइज यानी प्रैक्टिस सेट हमारा 2.2 की शुरुआत करेंगे और आज पूरा कंप्लीट करने वाले। तो एक ही क्वेश्चन है इसके अंदर जो कि solve the following by factorization method. Clear cut बोल के रखा है कि भैया ये जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे इसको हम लोग को कैसे करना है, फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व करना है। ठीक है, अब फैक्टराइजेशन मतलब क्या होता है, आपको याद होगा कि कोई भी गिवन Quadratic Equations में पहला टर्म और दूसरे टर्म को, सॉरी पहला और तीसरे टर्म को मल्टीप्लाई करके एक वैल्यू मिलेगा। तो हमें कुछ ऐसे नंबर में स्प्लिट करना होता है, दो नंबर ऐसे निकालने होते हैं कि जिसको मल्टीप्लाई करके ये आ जाए और एडिशन करके ये आ जाए, मिडल टर्म आ जाए। तो सबसे पहले हम लोग सॉल्व करवाएंगे सेम, आपको याद आ गया होगा फ्लैशबैक। चलो शुरुआत करते हैं, पांच से छह एग्जाम्पल सॉल्व करवाने वाला हूं, ध्यान से देखना, मजा आ जाएगा। देखो सबसे पहली बात, यहां पे हम लोग ले लिया मार्कर। अब पहला क्या है, एक्स स्क्वायर है, ये 54 है, तो कहीं साइड में लिख देते हैं हम लोग यहाँ पे 54 एक्स स्क्वायर, मतलब ऐसे दो नंबर चाहिए जिसको मल्टीप्लाई करके 54 एक्स स्क्वायर आ जाए और प्लस करके मिडल टर्म आ जाए जो कि है माइनस फिफ्टीन एक्स, करेक्ट है। तो सोचो सबसे पहले 54 किसके टेबल में आता है, एक तो आ जाएगा 54, 9 6 54 आता है, 9 और 6, तो 9 और 6 प्लस करके 15 आता है क्या? यस आ सकता है। तो मैं क्या लूंगा यहाँ पे 9 और 6, तो 9 6 और क्या है ये एक्स स्क्वायर है, मतलब एक्स लेना पड़ेगा, तो 9x और 6x मैंने दो नंबर लिया। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा, 9 6 होता है 54 पॉजिटिव में आ रहा है, लेकिन इन दोनों को प्लस करके क्या माइनस फिफ्टीन आ रहा है क्या? तो 9x plus six x fifteen x होता है, माइनस नहीं होता है। तो हमको तो चाहिए भैया minus fifteen x, middle term वही है ना, बीच वाला टर्म माइनस फिफ्टीन चाहिए। लेकिन इन दोनों को अगर मैं माइनस का साइन लगा दूं, माइनस नाइन कर दूं, इसको भी माइनस सिक्स कर दूं, तो हमारा जो आंसर है ना वो माइनस फिफ्टीन एक्स आएगा। कैसे? Minus nine multiply by minus six is 54 हो गया, पॉजिटिव हो जाएगा ना, माइनस माइनस गेट्स प्लस, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करके 54 एक्स स्क्वायर आएगा और इन दोनों को ऐड करके माइनस नाइन माइनस सिक्स कितना होता है, माइनस फिफ्टीन होता है, तो इन दोनों को ऐड करके भी ये नंबर आ रहा है। इसका मतलब हमें दो नंबर मिल गए, ये दोनों को इस बीच वाले टर्म के जगह पे लिख दो। क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर है पहला वाला, एक्स स्क्वायर लिख दिया, माइनस फिफ्टीन एक्स के जगह पे दोनों लिख दो, minus nine x minus six x, उसके बाद तीसरा टर्म है प्लस फिफ्टी फोर लिख दिया इज इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व कर दो, हमारा आंसर आ गया, खत्म। बस यही सबसे मेन काम होता है, यही सबसे मेन काम होता है। बाकी सिंप्लीफिकेशन है जो आपको पहले से आता है, कॉमन निकालना, मल्टीप्लाई करना, ये पहले से ही आता है आपको। बस यही मेन काम था जो आपने पहले स्टेप में कर दिया, चुटकी बजाते ही देखो अब आंसर आएगा। अब देखो इसमें से कॉमन निकालो, इन दोनों में से कॉमन निकलेगा, इन दोनों में से कॉमन निकलेगा। देखो ध्यान से, एक्स है, एक्स है, इसमें से एक्स कॉमन निकल गया, क्या बचेगा अंदर, x minus nine, minus common, six और फिफ्टी फोर में क्या कॉमन है, ऑब्वियसली सिक्स कॉमन है, तो माइनस सिक्स कॉमन निकल गया, तो अंदर बचेगा एक्स, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स बराबर। अब अंदर फिफ्टी फोर है ना, और जैसे मैंने आपको बताया था, आपको याद भी होगा कि ये वाला जो ब्रैकेट के अंदर जो होता है सेम एग्जैक्टली आता है, तो बिना कुछ देर के यहाँ पे लिख दो सीधा सीधा, ये जो है सेम वही आता है। और आपको क्रॉस चेक करना है तो देख लो ना, minus six multiply by minus nine करो तो minus six multiply by minus nine is plus fifty four, तो आ रहा है बराबर, that will be equal to zero. ये दोनों सेम सेम है तो इसको एक ही बार लिखो, that is x minus nine मैंने एक ही बार लिखा, और ये एक्स और ये माइनस सिक्स जो है इसको भी ब्रैकेट में ले लो, x minus six that will be equal to zero. तो ये एक बार ये इक्वल टू जीरो हो जाएगा, एक बार ये इक्वल टू जीरो हो जाएगा, मतलब एक बार x minus nine equal to zero हो जाएगा, बीच में लिख देने का और, और दूसरा हो जाएगा x minus six is equal to zero, ठीक है। तो x minus nine is equal to zero, therefore आपका x का वैल्यू कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, करेक्ट है। माइनस नाइन उधर गया तो प्लस नाइन हो गया, और ये और बीच में डाल दो, और ये x है, माइनस सिक्स उधर जाएगा तो प्लस सिक्स हो जाएगा, तो x will be equal to six. तो हमारा आंसर कितना आ गया, दो वैल्यू आ गए, दो रूट्स आ गए हमारे इस गिवन Quadratic Equation के, दो रूट्स आ गए, दो वैल्यू आ गए, दो सॉल्यूशन आ गया, जो कि है एक का वैल्यू आ रहा है x is equal to nine, दूसरा आ रहा है x is equal to six. अब आप बोलो दो मार्क्स के लिए अगर ये क्वेश्चन आता है तो कितना आसानी से आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो आपके बोर्ड एग्जाम में, करेक्ट है, क्लियर है, बहुत सिंपल एग्जाम्पल है, इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं, हमारा आंसर नाइन सिक्स आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर है, परफेक्ट आ रहा है। तो ये आपका था सॉल्यूशन, उम्मीद करता हूं कि आपको काफी ज्यादा मजा आया होगा। अब जो बच्चा जो बच्चे को कुछ नहीं आता है Quadratic Equation में, तो मैं आपको बता दूं फैक्टराइजेशन के ऊपर एक क्वेश्चन हमेशा अलजेब्रा में देखा गया है, पेपर के में आता है दो मार्क्स के लिए। कंफर्म कर लो यार, ऐसे टॉपिक्स आएंगे ही आएंगे, एक ना दो क्वेश्चन आएंगे, थोड़े ट्विस्ट के साथ भी आ सकते हैं, कभी कभी सिंपल वाले भी आ सकते हैं, जैसे ये थोड़ा सिंपल वाला था, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इस प्रैक्टिस सेट में हार्ड हार्ड जितने भी एग्जाम्पल है सब करा रहा हूं, ध्यान लगा के देखना एकदम अच्छी तरीके से। टोटल दस से बारह एग्जाम्पल है, लेकिन मैं छह सात एग्जाम्पल करा दूंगा ताकि आप लोग का पूरा कॉन्टेंट क्लियर हो जाए, टेंशन मत लेना। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट, देखो यहाँ पे क्या है अगला क्वेश्चन, दिख रहा है बोर्ड पे। अगला क्वेश्चन है x square plus x minus twenty. तो सबसे पहले क्या करना है हम लोग को, पहला और तीसरा टर्म क्या है, एक्स स्क्वायर और ये माइनस ट्वेंटी, साइड में लिख दो कहीं पे, जो कि हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, लिख दिया मैंने साइड में, माइनस ट्वेंटी एक्स स्क्वायर हो गया। मतलब अब हमें दो वैल्यू ऐसे लिखने हैं, दो टर्म ऐसे लिखने हैं कि मल्टीप्लाई करके माइनस ट्वेंटी आ जाए और प्लस करके बीच वाला क्या है, एक्स है, प्लस करके बीच में x आना चाहिए। भाई सोचो यार कौन सा ऐसा हो सकता है दो नंबर कि मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी आए। तो सबसे पहले देखो ट्वेंटी कौन से टेबल में आता है। अब देखो फोर फाइव ट्वेंटी होता है, तो समझ लो कि मैं अंदाजा मारता हूं कि फोर फाइव ट्वेंटी होता है, मतलब एक हो जाएगा फोर एक्स, दूसरा हो जाएगा फाइव एक्स। अब आप देखो four x multiply by five x होता है ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, लेकिन हमको माइनस चाहिए, मतलब इन दोनों में किसी एक का वैल्यू माइनस होना चाहिए, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं समझ लो कि माइनस फोर के साथ दे देता हूं, तो ये क्या हो जाएगा minus four x multiply by five x nothing but क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, जो कि सेटिस्फाई कर रहा है। लेकिन दूसरा कंडीशन क्या है कि इन दोनों को प्लस करके बीच वाला आना चाहिए, जो कि एक्स है, हमने साइड में वो भी लिख के रखा है, तो एक्स आना चाहिए। अब देखो minus four x plus five x यानी five x minus four x, तो फाइव एक्स में से फोर एक्स कितना बच रहा है, एक्स बच रहा है, एक एक्स बच रहा है, तो आ रहा है, मतलब हमारा ये वाला कंडीशन भी सेटिस्फाई करता है। तो हमें मिल गए दो नंबर, हमारे दो नंबर कौन से हैं, एक है माइनस फोर एक्स, दूसरा है प्लस फाइव एक्स, यानी कि हम क्या लिखेंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस, ये एक्स के जगह पे वो दोनों लिखेंगे, जो कि है क्या है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर है। अब ये एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे minus four x, minus four x लिखा, उसके बाद ये फाइव एक्स क्या है पॉजिटिव है तो लिख दिया प्लस फाइव एक्स, ये बीच में है minus twenty is equal to zero. बस बीच वाला जो था ये पूरे के जगह पे वो दोनों जो नंबर हमने नया निकाला वो लिखना है, बाकी कुछ नहीं। ये हो गया पहला स्टेप, ऑलमोस्ट आपका क्वेश्चन सॉल्व, खत्म, यही कहानी है बस, यही मेन चीज होता है। अब इसको सॉल्व कर लो, इसमें से कॉमन निकालो, इसमें से कॉमन निकालो। देखो एक्स स्क्वायर और एक्स, इसमें कॉमन क्या है, एक्स निकलेगा कॉमन, क्या बचेगा अंदर एक्स माइनस फोर बचेगा, प्लस यहाँ पे दोनों में फाइव कॉमन निकलेगा, अंदर एक्स माइनस फोर बचेगा, आग बंद करके लिख दो, दोनों ब्रैकेट सेम आता है, is equal to zero, correct है। अब एक बार दोनों सेम है ना, तो एक्स माइनस फोर एक ही बार लिखो, ये दोनों ब्रैकेट सेम है तो एक ही बार लिखा, प्लस ये एक्स है, ये फाइव है, करेक्ट है, प्लस नहीं आएगा, ब्रैकेट आएगा, ये एक्स है प्लस फाइव है तो x plus five is equal to zero. अब ये एक बार जीरो हो जाएगा, ये एक बार जीरो हो जाएगा, यानी x minus four is equal to zero, एक बार एक बार जीरो उसको दे दो और एक बार जीरो ये x प्लस फाइव वाले को दे दो, तो x plus five is equal to zero. तो ये हो जाएगा क्या, x is equal to four, और ये क्या हो जाएगा बताओ, x is equal to minus five, correct है, समझ में आ रहा है। फाइव उधर गया माइनस हो जाएगा, तो आ गया हमारे दो रूट, दो सॉल्यूशन आ गए, जो कि है x is equal to four आ रहा है, x is equal to minus five आ रहा है। अब ये भी देखा आपने सेम पहला क्वेश्चन जैसा था, लगभग वैसे ही क्वेश्चन था सेकंड, एकदम सिंपल एकदम स्वीट एंड कुछ यहाँ पे ज्यादा टेंशन और ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट डायरेक्ट आपका आंसर आ रहा है, मस्त पैकी एकदम अच्छी तरीके से मैंने समझा दिया है, क्लियर है, समझ में आ गया। आगे बढ़ू, चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन आ रहा है। Question number three, question number three आ गया। अब आप यहाँ पे थोड़ा नोटिस कर रहे हो कि यहाँ पे वाई वाला आ गया, एक्स वाला गया, तो क्या फर्क पड़ता है क्या एक्स से वाई से पी डब्ल्यू जो भी रहे, कुछ फर्क पड़ता है? नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि यार ये अल्फाबेट्स है, ये वेरिएबल्स है, तो को, चाहे कोई भी वेरिएबल्स आए, चाहे कोई भी अल्फाबेट्स आए, P S T U V W X जो भी आए, ए बी सी डी कुछ भी आ जाए, आपका स्टेप तो सेम होने वाला है, तो कुछ घबराने की जरूरत नहीं है। पहला स्टेप हमारा क्या बोलता है कि पहले वाले को और तीसरे वाले को, तो two y square multiply by thirteen, thirteen two हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, मतलब ट्वेंटी सिक्स वाई स्क्वायर है आपके पास।
टू वाई स्क्वायर और थर्टीन को मल्टीप्लाई किया तो ट्वेंटी सिक्स वाई स्क्वायर है। अब ये दो नंबर में स्प्लिट हो जाएगा, ऐसे नंबर जो दोनों नंबर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये आना चाहिए और प्लस हो जाएंगे तो बीच वाला आना चाहिए, जो कि ट्वेंटी सेवन वाई है। साइड में लिख के रखो इसको भी, करेक्ट है, यही है ना बीच का ट्वेंटी सेवन वाई। अब आप देखो दिमाग लगाओ, ट्वेंटी सिक्स कौन से टेबल में आता है, ट्वेंटी सिक्स या तो थर्टीन के टेबल में आता है, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, समझ लो मैंने ले लिया थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स। अब थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स तो हो रहा है, लेकिन थर्टीन को प्लस करोगे टू से तो फिफ्टीन ही होता है, तो हमको तो ट्वेंटी सेवन चाहिए भैया, तो मतलब इससे काम नहीं चलने वाला हमारा, ये दोनों नंबर नहीं है, थर्टीन और टू नंबर नहीं हो सकते। तो सोचो ट्वेंटी सिक्स और किसी के टेबल में आता है था, लेकिन आपने अगर दिमाग लगाया होगा तो ट्वेंटी सिक्स खुद के टेबल में आता है, ट्वेंटी सिक्स वन जा ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स सॉरी ट्वेंटी सिक्स वन जा ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स और वन हो गए। अब क्या है, वाई स्क्वायर है तो ट्वेंटी सिक्स वाई हो जाएगा और ये भी वन वाई हो जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई करो तो twenty six multiply by twenty six y multiply by one y square, तो twenty six multiply by one is twenty six y square, ये आ रहा है, मतलब मल्टीप्लाई करके वो तो आ रहा है, लेकिन प्लस करके ट्वेंटी सेवन आ रहा है, तो twenty seven y twenty six y plus one y twenty seven y हो रहा है ना, मतलब ये वाला कंडीशन भी मेरा सेटिस्फाई हो रहा है, इसका मतलब मुझे मिल गया मेरा दो नंबर ट्वेंटी सिक्स वाई और वन वाई। तो हम लोग लिखेंगे बीच वाले ट्वेंटी सेवन की जगह पे वो दो नंबर। तो पहला क्या है, टू वाई स्क्वायर है, तो टू वाई स्क्वायर वैसे का वैसे ही आ जाएगा, एक है ट्वेंटी सिक्स वाई तो मतलब प्लस है ना वो, तो प्लस ट्वेंटी सिक्स वाई, और दूसरा क्या है वन वाई, यानी कि प्लस वन वाई। तो वन वाई को हम लोग वन वाई नहीं लिखते, वन वाई को हम लोग सिर्फ वाई लिखते हैं, एक ही वाई है ना तो सिर्फ वाई लिखते हैं। अगर आप वन वाई वन वाई भी लिखोगे ना तो कोई टेंशन नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं है। तो मैं डायरेक्टली वाई लिखता हूं, फिर ये प्लस थर्टीन हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। बस ये बीच वाले के जगह पे ट्वेंटी सेवन वाई के जगह पे हटा के मैंने ये दोनों को लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों में से कॉमन निकलेगा, इन दोनों में से कॉमन निकलेगा। अब देखो यहाँ पे कॉमन क्या निकलेगा, देखो टू वाई कॉमन निकलेगा, ये टू है ना, और इसके अंदर भी ट्वेंटी सिक्स में टू होगा, तो टू वाई कॉमन निकल गया, तो क्या बचेगा देखो, देखो यहाँ पे y प्लस अंदर क्या बचेगा थर्टीन। देखो ना ये टू है ना, ट्वेंटी सिक्स में से टू बाहर निकल गया, माइनस नहीं हो रहा है, कॉमन बाहर निकला, तो ट्वेंटी सिक्स में से टू कॉमन बाहर निकल गया, थर्टीन टू ट्वेंटी सिक्स, तो टू बाहर निकल गया, अंदर कितना बचेगा थर्टीन, तो थर्टीन, तो y प्लस थर्टीन हो गया, प्लस इन दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं है, मतलब वन कॉमन है ऑब्वियसली, ठीक है, तो अंदर क्या बचेगा y plus thirteen that will be equal to zero. समझ में आ रहा है क्या हुआ, ये ब्रैकेट ये ब्रैकेट सेम ही होता है हमेशा, तो डायरेक्ट लिख दो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। इन दोनों में कॉमन कुछ नहीं था, मतलब वन था, तो वन लिख दिया बाहर। अब आप देखो ये दोनों कॉमन है, सेम टू सेम एक बार लिखूंगा मैं, वन वाई प्लस थर्टीन लिख दिया, ठीक है, टू वाई और ये प्लस वन, तो इसको भी लिख दो two y plus one that will be equal to zero. एक बार ये जीरो, एक बार ये जीरो कर दो, तो y plus thirteen is equal to zero, और ये क्या है two y plus one is equal to zero. समझ में आया, ये आया समझ में। अब ये y plus thirteen is equal to zero, thirteen उधर जाएगा तो माइनस थर्टीन हो जाएगा, तो आपका आंसर आ गया y is equal to minus thirteen, ठीक है। अब दूसरा क्या है, दूसरा क्या है two y is equal to two y plus one is equal to zero. इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा two y is equal to minus one, two y is equal to minus one, तो देयरफॉर आपका y का वैल्यू आ जाएगा y will be equal to minus one by two. समझ में आया? तो आपका यहाँ पे x का, सॉरी x नहीं, हमारा इस बार y है ना, तो y के दो वैल्यू आ गए, यानी जो Quadratic Equation दिया हुआ था उसके दो सॉल्यूशन, दो क्वाड्रेटिक रूट्स आ चुके हैं, जो कि है y is equal to minus thirteen और y is equal to minus one by two. Simple, कुछ फर्क नहीं था, बस थोड़ा सा कैलकुलेशन में थोड़ा सा टफनेस आ गया और कुछ नहीं, आगे जैसा जैसा आगे बढ़ेंगे थोड़ा टफनेस बढ़ेगा, लेकिन बाकी कुछ नहीं, मेथड सेम है, फॉर्मूला सेम है, बाकी हर चीज सेम है, बस आपका कंसेप्ट लगेगा और दिमाग लगेगा और कैलकुलेशन लगेगा, बाकी हर चीज अपने आप सॉल्व होते जाएगा, आप खुद सॉल्व करोगे, है कि नहीं? समझ में आ रहा है? आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है फटाफट से। चलो आज पूरा प्रैक्टिस सेट करवाएंगे हम लोग। तो आ गया छठा एग्जाम्पल। क्यों छठा एग्जाम्पल? तीसरे के बाद चौथा, उसके बाद फोर्थ एंड फिफ्थ सेम है, जैसा हम लोग ने तीन एग्जाम्पल किया वैसे ही सेम एग्जाम्पल है, तो एकदम इजी है, तो इसके लिए मैं छोड़ रहा हूं आप लोग के लिए ताकि आप लोग इजी वाला एग्जाम्पल कर सके। अब छठा एग्जाम्पल लेके आऊं जो कि थोड़ा दिखने में हार्ड दिख रहा है। लोग बोलते हैं ना यार ये सिक्स एक्स है माइनस टू बाई एक्स है, भाई कैसे इसको कैसे इधर मल्टीप्लाई वाला कैसे करेंगे, तो ऐसे टेंशन नहीं लेने का। ऐसे एग्जाम्पल सिर्फ दिखने में हार्ड दिखते हैं। वो कहावत थी ना, जैसे मैं बार बार बोल चुका हूँ ये चीज कि यार एक कहावत है भाई बहुत हार्ड दिख रहा है लेकिन भाई बहुत ईजी है, ए भाई मैं सिर्फ दिखने में हार्ड हूँ बाकी बहुत ईजी हूं मैं। तो सेम वही हाल है, ये एग्जाम्पल खुद बोलेगा कि भाई मैं दिखने में हार्ड हूँ बहुत ईजी हूँ, कैसे सॉल्व करना है देखो। सबसे पहले ये एक्स नीचे है तो मल्टीप्लाई एक्स थ्रू आउट, हमने ये चीज पढ़ा हुआ है पहले भी, मल्टीप्लाई एक्स थ्रू आउट, इसको मतलब क्या होता है, हम लोग बस सिंपली अरेंज कर रहे हैं इसको। तो एक्स नीचे है, टू के नीचे है, तो एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सिक्स एक्स मल्टीप्लाई, ये एक्स इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये एक्स इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, लेकिन जिसके ही नीचे रहता है उसके साथ मल्टीप्लाई नहीं होता। ये आप जानते होंगे ना, मल्टीप्लाई थ्रू आउट करते थे हम लोग पहले बैलेंस करने के लिए। तो ये एक्स इधर जाएगा तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, बराबर ना, x multiply by six x, six x square, बीच में माइनस है तो माइनस आ गया, ये टू वैसे का वैसे ही रहेगा, एक्स हट गया उसके नीचे से, अब एक्स वन के पास चले जाएगा जो कि हो जाएगा वन एक्स, वन एक्स मतलब एक्स ही होता है। अब ये वन एक्स को इधर ला दो, मतलब सिक्स एक्स स्क्वायर, ये वन एक्स इधर आएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा ना, वन एक्स मतलब एक्स ही होता है ना, तो सिर्फ मैं एक्स लिख रहा हूं, वन नहीं लिख रहा हूं, ठीक है। और ये minus two that will be equal to zero. समझा, यहां तक समझा। अब हमने इसको प्रॉपर सीधा कर दिया, क्योंकि हम लोग को Quadratic Equation चाहिए ना सॉल्व करने के लिए, तो इसको मैंने सीधा कर दिया। मतलब ये जो मल्टीप्लाई थ्रू आउट जो वगैरह मैंने किया है ये सीधा करने के लिए किया है, क्योंकि जब Quadratic Equation सीधा सीधा दिखेगा ना a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म में, तभी हम लोग उसको सॉल्व कर पाएंगे ना। ये हमने स्टार्टिंग में ही बताया था आपको। अब यहाँ पे आप देखो क्या करना है हम लोग को, कुछ नहीं करना है। सबसे पहला नंबर सेम वही रूल, फैक्टराइजेशन से सॉल्व करना है ना, पहला नंबर और तीसरा नंबर, तो सिक्स एक्स स्क्वायर और माइनस टू मल्टीप्लाई करो, तो six x square multiply by minus two कितना होता है दोस्तों, माइनस ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। मतलब हमें ऐसे नंबर चाहिए जिसको मल्टीप्लाई करके minus two x square twelve x square आना चाहिए और प्लस करके बीच वाला आना चाहिए जो कि है माइनस एक्स। अब आप देखो ट्वेल्व का टेबल, ट्वेल्व के टेबल में ट्वेल्व वन ट्वेल्व होता है, लेकिन ट्वेल्व और वन को प्लस करूंगा तो इलेवन आता है जो कि माइनस एक्स नहीं देगा, तो ट्वेल्व और वन नहीं ले सकता। सिक्स टू दस ट्वेल्व होता है, सिक्स और टू मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स और टू ले सकता हूं, लेकिन सिक्स प्लस टू करूंगा तो एट आएगा, लेकिन ये नहीं आएगा। फोर और थ्री ले सकता हूं क्या, फोर थ्री ट्वेल्व होता है, तो देखो फोर एक्स और थ्री एक्स, तो फोर थ्री ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ जाएगा, लेकिन हमको माइनस चाहिए ना, तो माइनस चाहिए तो मतलब मुझे किसी एक में माइनस देना पड़ेगा, तो चलो मैं फोर को माइनस दे देता हूं। फोर को मैंने माइनस दे दिया तो minus four multiply by three is nothing but minus twelve x square आएगा, मतलब मल्टीप्लाई करके आ रहा है। ये एक पहला कंडीशन सेटिस्फाई हुआ। दूसरा कंडीशन ये है दोनों को प्लस करके माइनस एक्स आना चाहिए, तो minus four x plus three, तो माइनस फोर प्लस थ्री कितना होता है, माइनस वन ही होता है ना, तो माइनस एक्स आ रहा है, मतलब ये वाला कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गया, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। डाल दो उसमें, क्या करना है, ये पहला वाला सिक्स एक्स स्क्वायर वैसे का वैसे, ये माइनस एक्स के जगह पे ये दोनों लिखेंगे जो कि है माइनस फोर एक्स और उसके बाद है ये थ्री एक्स पॉजिटिव है ना, तो प्लस थ्री एक्स, बाद में तीसरा term minus two is equal to zero, जोड़ी बना लो, अब इसमें से कॉमन निकलेंगे, इसमें से कॉमन कौन निकलेगा बताओ, ये सिक्स एक्स है, ये फोर एक्स है, तो दोनों में टू है, टू का टेबल है ना दोनों में, दोनों में टू का टेबल है, तो टू मेरा कॉमन निकलेगा और दोनों में एक्स भी है, तो टू एक्स कॉमन निकल गया। इसके पास क्या बचेगा, टू थ्री सिक्स होता है ना, तो थ्री बचेगा और एक्स बचेगा, माइनस इसके पास फोर है, टू टू फोर होता है, मतलब टू बचेगा, तो थ्री एक्स माइनस टू बचा, प्लस यहाँ पे दोनों में से देखो कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन आ जाएगा, अंदर अपने आप आ जाएगा three x minus two, same same bracket करके भी देख लो, सेम ही आएगा, ठीक है, that will be equal to zero. अब ये दोनों ब्रैकेट सेम है तो एक ही बार लिखोगे आप थ्री एक्स माइनस टू और ये टू एक्स और ये प्लस वन, तो इसको ब्रैकेट में लिख दो two x plus one is equal to zero. अब दोनों को एक एक बार जीरो दे दो तो ये हो जाएगा three x minus two is equal to zero, बीच में डाल दो और, और ये एक बार bracket two x plus one is equal to zero. समझा यहां तक? अब इसको सॉल्व कर लो, टू एक्स माइनस टू है तो माइनस टू उधर जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, तो three x is equal to two और two x is equal to minus one, तो ये हो जाएगा x is equal to two by three. आपका देखो आंसर आ गया x का टू बाई थ्री, और दूसरे वाले का आ गया x is equal to x is equal to minus one by two. देखो करेक्ट है, करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है, हमारा आंसर आ गया that is six one, correct है, सिक्स वन आ रहा है, that is three two by three one by two, ठीक है, परफेक्ट परफेक्ट आ रहा है हमारा आंसर, हमने क्रॉस चेक भी कर लिया, तो this is your final answer. अब देखो इसमें क्या हार्ड था, लोगों को ये दिखने में हार्ड लग रहा था, करेक्ट है, और जो नए लोग होते हैं जैसे कि जिनको कॉन्सेप्ट नहीं पता होता है, वो लोग क्या करते हैं कि ऐसे क्वेश्चन जब एग्जाम में दिखते हैं ना तो छोड़ देते हैं, छोड़ के आ जाते हैं, वो क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं करते। लेकिन क्यों नहीं कर रहे हो? आपको पूछा गया था कि सॉल्व बाय फैक्टराइजेशन मेथड, और आप जानते हो कि फैक्टराइजेशन क्या है, तो अगर आपको पता है कि फैक्टराइजेशन का मतलब क्या है तो इसको छोड़ क्यों रहे हो? बस इसको क्या करना है, थोड़ा सा प्रॉपर सीधा करना है। तो आपने मल्टीप्लाई थ्रू आउट किया, इधर उधर किया, तो आपने ये सीधा बना लिया और एक बार सीधा बन गया। हमारा मेथड है भाई, मल्टीप्लाई करो, आ गया आंसर हमारा। देखो कितना आसान आराम से आ गया, टू बाई थ्री और माइनस वन बाई टू। तो कोई भी क्या क्वेश्चन के आंसर को छोड़ना नहीं है दोस्तों, चाहे कोई भी हो, चाहे मैथ्स की बात हो, चाहे साइंस की बात हो, चाहे मैं जो, जो इसकी बात कर रहा हूँ, एसएसटी की बात कर रहा हूँ। हमारे चैनल पे हमने हर एक चीज पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है दोस्तों, मानते हो ना? हर एक चीज हमारे चैनल पे है, पुराने वीडियोस भी प्रेजेंट है। ये पूरा जो ये जो चैप्टर चल रहा है ना हमारा Quadratic Equation, ये पूरा कंप्लीटेड ऑलरेडी है। हमारे व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस पहले से ही हमने पूरे पिछले एक डेढ़ साल दो साल मेहनत किया है, पूरा science, maths, algebra, geometry, history, geography, political science, English grammar, Hindi grammar, सब चीज है हमारे चैनल पे। लेकिन एक्स्ट्रा फिर भी क्यों पढ़ा रहे, ताकि आप लोग को वापस से रिवाइज करवा सकूं ये सब चीजें। आराम कर सकता था दोस्तों, ठीक है, लेकिन हमारा मेहनत करने का सिर्फ एक ही मकसद है कि आप सभी बच्चों तक हमें पहुंचना है, आप सभी बच्चों को जितना हो सके कंसेप्ट देना है, ताकि हर बच्चा जो महाराष्ट्र में पढ़ना चाहता है, काबिल बनना चाहता है पढ़ाई के दम पे, वो बन सके। यही चीज है हमारा मकसद, और कुछ नहीं, ठीक है। चलो ये तो हो गई बात हमारी क्वेश्चन नंबर सिक्स की। अब चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट आ गया भाई, मतलब सातवां इज योर होमवर्क. तो है एप्लीकेशन बेस है, एमसीक्यूज जैसा है, आराम से कर लोगे, कोई परेशानी नहीं होगी। अब आप देखो आठवां क्वेश्चन क्या बोल रहा है, three x square minus two root six x plus two is equal to zero. क्या लग रहा है भाई, रूट वीट आ गया यहाँ पे तो।
दिख रहा है ये टू रूट सिक्स। आप सोचोगे अब नया स्टूडेंट जो होगा जिसको कॉन्सेप्ट नहीं पता है फैक्टराइजेशन का, वो बोलेगा भाई रूट आ गया तो मैं तो सॉल्व कर ही नहीं पाऊंगा, रूट से मेरे को डर लगता है। लेकिन रूट से घबराना क्यों है, रूट क्या करेगा, रूट भी तो एक नंबर है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। हमारा मेथड सेम है, पहला नंबर तीसरा number, three x square multiply by two, three x square multiply by two मतलब सिक्स एक्स स्क्वायर। अब इसको दो नंबर में बांटना है हमें, इसको दो नंबर में बांटना है, सिक्स एक्स स्क्वायर को दो नंबर में बांटना है ताकि हमारा जो वैल्यू है, देख देख पा रहे हो यहाँ पे कौन सा है, आठवां है ना, ठीक है ना, हमारा जो वैल्यू है आठवां बराबर, आठवां बराबर है, करेक्ट है, ठीक है, परफेक्ट आ रहा है, ठीक है। अब इनको दो नंबर में ऐसे बांटना है जिनको प्लस करके माइनस टू रूट सिक्स है, उसको भी लिख दो साइड में, माइनस टू रूट सिक्स आना चाहिए। सोचो यार, मतलब ऐसा नंबर सिलेक्ट करना है। देखो इसी में थोड़ा आपका कंफ्यूजन होगा और इसी में आपका मतलब मेन कंसेप्चुअल नॉलेज लगेगा। सोचो थोड़ा सा, ऐसा कौन सा नंबर है जिसको मैं मल्टीप्लाई करूं सिक्स आए, तो आप सब जानते हैं थ्री टू जा सिक्स होता है, ये आप डाल सकते हो दो नंबर, लेकिन थ्री और टू को प्लस करूंगा तो टू रूट सिक्स आएगा ही नहीं ना, रूट सिक्स चाहिए वहां पे, प्लस करके माइनस टू रूट सिक्स आना चाहिए, तो रूट कहां से लाऊं? लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी समझदार हो या फिर अगर आपके पास नॉलेज है तो आप कर पाओगे, लेकिन अगर नहीं नॉलेज है तो बिल्कुल ध्यान से देखना, आपको भी बहुत ईजी लगेगा, ट्रस्ट मी, मैं बोल रहा हूं ना, मैंने भी जब शायद पहली बार पढ़ा होगा ना इस चीज को तो मैंने मैंने हार्ड समझा होगा, लेकिन जब उसको कॉन्सेप्ट पता चला तो मुझे बहुत ईजी लगा। क्यों? आप एक चीज जानते हो, कोई भी दो रूट अगर सेम होते हैं तो मल्टीप्लाई करने के बाद उसका वैल्यू जो होता है वो सेम आता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं ले, ले लू रूट सिक्स और इसको मल्टीप्लाई करूं एक और रूट सिक्स के साथ, तो root six multiply by root six is six. हाँ सर, ये तो हमने सोचा ही नहीं, आ रहा है कि नहीं मन में? मन में जरूर से आया होगा आप लोग के, इतना मैं बोल सकता हूं, करेक्ट है, आया होगा आपके मन में, कमेंट होना चाहिए इसी बात पे कि यार ये तो कितना सिंपल था, हम फालतू में थ्री टू सिक्स, सिक्स वन सिक्स सोच रहे थे, है कि नहीं? हमें रूट में चाहिए ना, तो अगर आप दिमाग लगाओ तो हमारे दो नंबर कौन से होंगे, एक हो जाएगा रूट सिक्स एक्स और दूसरा हो जाएगा रूट सिक्स एक्स, और ये दोनों को मल्टीप्लाई करो, root six multiply by root six is nothing but six x square, तो ये हमारा आ रहा है। लेकिन दूसरा कंडीशन क्या बोलता है कि इन दोनों को प्लस करके माइनस टू रूट सिक्स आना चाहिए। हमें एक चीज एक और पता है कि रूट सिक्स को रूट सिक्स से अगर मैं प्लस करूंगा तो टू रूट सिक्स आता है, लेकिन हमको चाहिए माइनस टू रूट सिक्स, तो क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा और कुछ नहीं करना पड़ेगा। मतलब minus root six minus root six, तो माइनस माइनस गेट्स प्लस, बढ़ेगा सिंबल माइनस, तो minus root six minus root six is nothing but minus two root six. मतलब हमारे दो नंबर कौन से होंगे, माइनस रूट सिक्स होगा और माइनस रूट सिक्स होगा। समझ में आया? बाकी सब चीज मिटा रहा हूं, समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत सिंपल है दोस्तों, क्लियर कट समझ में आ गया होगा, उम्मीद करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। क्या किया हमने, ये जो सिक्स एक्स स्क्वायर मुझे चाहिए मल्टीप्लीकेशन में, तो मैंने क्या दो नंबर लिया, root six minus root six x और अगला भी माइनस रूट सिक्स एक्स, तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करो तो आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, और ये दोनों को प्लस करो तो आ जाएगा माइनस टू रूट सिक्स। तो कंडीशन सेटिस्फाइड दोनों। अब मुझे वैल्यू डालना है बस और कुछ नहीं। अब देखो ध्यान से क्या है ये थ्री एक्स स्क्वायर, ये माइनस टू रूट सिक्स के जगह पे मैं क्या लिखूंगा, ये दोनों लिखूंगा जो कि है minus root six x minus root six x, दोनों को लिख लिया मैंने। अब तीसरा क्या है, plus two is equal to zero. अब इसको कॉमन निकाल के रूट में सॉल्व कर दो, खत्म कहानी, और कुछ नहीं है। अब इन दोनों को देखो सॉल्व करो, इसमें से कॉमन क्या निकल रहा है दोस्तों मुझे बताओ, कॉमन, कॉमन क्या निकल रहा है, अगर आप ध्यान लगाओगे तो इसमें से हम एक चीज कॉमन निकाल सकते हैं। क्या पता है, क्या पता है, मैं आपको एक, एक तरकीब बताता हूं, एक तरकीब बताता हूं। इसको मैं थोड़ा सा यहां पे हटा रहा हूं, थोड़ा सा दिमाग अगर आप लगा सकते हो तो ये थ्री को मैं कैसे लिख सकता हूं, root three multiply by root three लिख सकता हूं ना थ्री को, ये x square minus root six x, ठीक है, रूट सिक्स एक्स, ओके। अब यहां पे माइनस रूट सिक्स एक्स, हाँ एक और चीज, एक और चीज यहां पे हम लोग इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। रूट सिक्स को मैं कैसे लिख सकता हूं, root two multiply by root three is nothing but root six, ये भी मानते हो ना आप, रूट टू को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो रूट सिक्स, सिक्स होता है ना एक्स, और ये माइनस, और फिर से ये root two dot root three, ये एक्स प्लस टू को कैसे लिख सकता हूं मैं, root two dot root two लिख सकता हूं, that will be equal to zero. अब आप बोल रहे हो कि सर ये आप क्या कर रहे हो कब से, root two dot root two क्या कर रहे हो, बहुत सिंपल है, देखो ध्यान से क्या किया मैंने, ये थ्री को मैं लिख सकता हूं root three multiply by root three, वही लिखा एक्स स्क्वायर वैसे का वैसे ही। रूट सिक्स को कैसे लिख सकता हूं, two multiply by three, that is root two multiply by root three लिख सकता हूं, बीच में माइनस था माइनस डाल दिया। रूट सिक्स को अगेन कैसे लिख सकता हूं, root two multiply by root three, और एक्स का एक्स सेम प्लस का प्लस, टू को कैसे लिख सकता हूं, root two multiply by root two is equal to zero, वैसे का वैसे। अब देखो कॉमन निकालो, ये हमारा पहला ग्रुप है, ये दूसरा ग्रुप है, कॉमन निकलेगा कैसे, अब इसमें से कॉमन क्या है, देखो इसमें से कॉमन निकलेगा रूट थ्री एक्स, तो मतलब मेरा कॉमन क्या निकल रहा है, रूट थ्री एक्स मेरा कॉमन निकल रहा है। अंदर क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ बचेगा दोस्तों रूट थ्री, अंदर क्या बचेगा, रूट थ्री एक्स बचेगा, करेक्ट है, और इसके पास क्या बचेगा, माइनस रूट टू बचेगा, करेक्ट है। ये दोनों में से कॉमन रूट थ्री निकल गया ना, और एक्स कॉमन निकल गया, तो क्या बच रहा है सिर्फ और सिर्फ, आप देखो रूट थ्री एक्स बच रहा है, माइनस इसके अंदर रूट टू बच रहा है, माइनस इन दोनों में कॉमन क्या है, रूट टू कॉमन है, इन दोनों में कॉमन क्या है, रूट टू कॉमन है, अंदर क्या बचेगा सिर्फ और सिर्फ रूट थ्री एक्स, और माइनस की वजह से इधर भी माइनस हो जाएगा, तभी तो ये माइनस माइनस मिलकर प्लस बनाएंगे, और अंदर क्या बचेगा, अंदर सिर्फ और सिर्फ बचेगा root two, that will be equal to zero. कर दिया सॉल्व, खत्म कहानी। ये दोनों ब्रैकेट सेम भी आ गए। देखो अब देखो root three x minus root two, ये पूरा ब्रैकेट दैट विल बी, ये पूरा ब्रैकेट हो गया। अब ये root three x minus root two, इसको भी लिख दो root three x minus root two, that will be equal to zero. ये दोनों सेम ही है लगभग, क्योंकि सेम आएंगे ही ऑब्वियसली, रीजन ही सेम है, सेम ही आएंगे। तो ये हो जाएगा root three x minus root two, root three x minus root two. इसका मतलब अगर आप ध्यान लगा के देखोगे क्या नजर आ रहा है आप लोग को, बहुत सिंपल है, अगर आप देखोगे तो आपको पूरा क्लियर कट समझ में आएगा कि ये इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, एक बार ये इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा, that is root three x minus root two that will be equal to zero. दूसरा ये root three x minus root two that will be equal to zero. इसका मतलब क्या हो जाएगा, root three x is equal to root two, और या फिर कॉमा डाल दो, और ये हो जाएगा root three x is equal to root two. इसका मतलब क्या हो जाएगा, x will be equal to root two by root three, और, और बीच में आ जाएगा, और यहां पे भी x will be equal to root two by root three.
करेक्ट है कि नहीं? देखो ध्यान से, आ गया आंसर, खत्म कहानी। देखो बिल्कुल बिल्कुल अगर आप ध्यान से समझ पा रहे हो तो ये हमारा फाइनल आंसर है, जिसका वैल्यू क्या आया, x is equal to root two by root three, और दूसरा क्या आया, x is equal to root two by root three. मतलब दोनों के वैल्यू अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये एकदम सेम सेम आ रहे हैं, सिमिलर आ रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। कितना सिंपल था, ये दिखने में हार्ड दिख रहा है लेकिन इसको सॉल्व करने में बहुत ज्यादा इजी लगा होगा, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया, क्लियर है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या है अगला question, 25 m square is equal to nine. अब ये दिखने में सिंपल लग रहा है लेकिन हार्ड है क्या? नहीं, दिखने में भी सिंपल है और सॉल्व करने में भी सिंपल है। फटाफट से सॉल्व करते हैं, फिर हमारा आज का लेक्चर स्टॉप हो जाएगा। देखो ध्यान से, 25 m square is equal to nine. अब आप एक चीज जानते हो, 25 एम स्क्वायर को अगर आप देखोगे ध्यान से तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि 25 एम स्क्वायर को मैं कैसे लिख सकता हूं, 5 लिख सकता हूं m और ये पूरे का स्क्वायर लिख सकता हूं। 25 एम स्क्वायर यही है ना, 5m का स्क्वायर, 5m का स्क्वायर मतलब 5 का स्क्वायर 25, m का square m square is equal to ये 3 का स्क्वायर है, इज इक्वल टू ये 3 का स्क्वायर है। हमें एक्चुअल में क्या निकालना है ना, m का वैल्यू वगैरह ही निकालना है ना। अगर आप ध्यान लगा के देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, ये 3 स्क्वायर को अपने साइड लेता हूं, तो ये हो जाएगा 5m स्क्वायर पूरे का माइनस ये हो जाएगा 3 का square is equal to zero हो जाएगा। अब ये a मान लो इसको और ये b मान लो, तो a square minus b square formula क्या है, a plus b a minus b, यानी ये हो जाएगा a कौन है मेरे लिए 5m plus three a plus b और अगला क्या है a माइनस बी मतलब 5m minus three and that will be equal to zero. इसका मतलब एक बार हो जाएगा 5m plus three is equal to zero, बीच में और आ जाएगा और एक बार ये 5m minus three is equal to zero. अब इसको सॉल्व कर लो तो हमारा आंसर आ जाएगा, देखो ध्यान से देखना क्या आ जाएगा, ये 5m is equal to minus three और ये 5m is equal to three. इसका मतलब क्या हो जाएगा, m is equal to minus three by five और यहाँ पे m is equal to three by five. देखो आ गया आंसर और यही है हमारा फाइनल आंसर। कितना सिंपल एग्जांपल था ये कि हमारा दो वैल्यू आ गया। बस हमने क्या किया, देखो ऐसा कभी भी एग्जांपल दिखा ना छोटे वाले, कुछ नहीं करना, स्क्वायर वाले फॉर्मूला लगाना है, a square minus b square वाले जनरली फॉर्मूले बनते हैं, या फिर a plus b the whole square a minus b the whole square के फॉर्मूले बनते हैं। तो हमने क्या किया यहाँ पे इसको ए बना दिया, ए का स्क्वायर, इसको यहाँ पे ला दिया इक्वल के, तो ये माइनस थ्री का स्क्वायर बन गया, तो a square minus b square का फॉर्मूला आपको पता ही है हमारा क्या है, a square minus b square is equal to a plus b और ये ए माइनस बी हमारा फॉर्मूला जो हमने बहुत पहले सातवीं आठवीं में पढ़ के रखा हुआ है वही लगाया, हमारा आंसर आ गया। कितना सिंपल है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो बस आज का लेक्चर फिर इसी के साथ समाप्त होता है, क्योंकि टोटल 10 एग्जाम्पल हमने करा दिए, मतलब 10 में से मोस्टली जो मेन मेन एग्जाम्पल्स थे वो हमने करा दिए। अब इसके बाद भी एक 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 दो एग्जाम्पल छोटे मोटे बचे हुए हैं, तो ये आप लोग कर लेना, सिंपल है, एज इट इज है जैसा हमने कराया है। तो उम्मीद करता हूं कि पूरा कॉन्सेप्ट इस प्रैक्टिस सेट का आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ ये पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट होता है समाप्त, और उम्मीद करता हूं कि ये फैक्टराइजेशन और उसके बेस पे जो भी एग्जांपल्स प्रैक्टिस सेट के एग्जांपल्स हमने कराए हैं ये आपको क्लियर हो गए होंगे। बस आपको इंतजार करना है हमारे अगले लेक्चर का, ताकि और भी जो बेहतरीन बेहतरीन टॉपिक है इस चैप्टर के अंदर वो सभी चीज हम आपको पढ़ा सके, ठीक है। तो चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना, और जैसा मैंने बोला अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना, लोगों को बताओ, अपने मुंह से बताओ, शेयर करो, अवेयरनेस क्रिएट करो, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let Make it 1 million soon. फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.